हाई फ्रेंड्स, अगर आपको अपने सिस्टम में ऐसा Blue screen का एरर आ रहा है और आपका सिस्टम बार बार रीस्टार्ट हो रहा है तो बेसिकली इसके चार रीज़न होते हैं। जो पहला रीज़न है, अगर आपने रिसेंटली कोई नया हार्डवेयर अपने सिस्टम में ऐड किया है, फॉर एग्जांपल आपने रैम अपग्रेड करी है या फिर आपने कोई नई हार्ड डिस्क अपने सिस्टम में लगाई है, तो आपको ये Blue screen का एरर आ सकता है। जो दूसरा रीज़न है, अगर आपके विंडोज़ की फ़ाइल करप्ट हो गई है तो भी आपको ये Blue screen का एरर आ सकता है। जो तीसरा रीज़न है, अगर आपने रिसेंटली कोई नया गेम या फिर कोई नया सॉफ्टवेयर अपने सिस्टम में इंस्टॉल किया है और जैसे ही आप उसको प्ले करते हैं तो उस पर भी आपको ये Blue screen का एरर आ सकता है। उस केस में आपका जो गेम है या फिर जो आपने सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है वो करप्टेड है, इसकी वजह से आपको Blue screen का एरर आता है। जो फोर्थ रीज़न है, अगर आपके सीपीयू या फिर रैम की जो यूटिलाइजेशन है वो हंड्रेड परसेंट को क्रॉस करेगी तो भी आपको ये Blue screen का एरर आ सकता है। तो बेसिकली ये चार रीज़न होते हैं जिसकी वजह से ये Blue screen का एरर आता है। तो हम इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको अपने सिस्टम को एडवांस ऑप्शन मोड में ओपन करना पड़ता है। तो पहले मैं आपको वो दिखाता हूँ कि कैसे आप अपने सिस्टम को एडवांस ऑप्शन मोड में ओपन कर सकते हैं।
अपने सिस्टम को एडवांस ऑप्शन मोड में ओपन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने सिस्टम को शट डाउन कर देना है, ठीक है। शट डाउन करने के बाद उसको यहाँ से ऑन करना है। जैसे आप ऑन करेंगे और ऑन करने के बाद आपने जो विंडोज़ का लोगो आता है ना, उसका वेट करना है। अभी एक विंडोज़ का लोगो आएगा और जैसे ही वो लोगो आएगा आपने अपने सिस्टम को फोर्सफुली शट डाउन कर देना है। जैसे कि लोगो आ गया, उसके बाद आपने प्रेस एंड होल्ड करके इसको शट डाउन कर देना है, होल्ड करके रखना है और अब देखिए शट डाउन हो गया। उसके बाद आपने वापस इसको ऑन करना है, ऑन हुआ और आपने फिर से वेट करना है विंडोज़ लोगो के आने का। ये आप देख सकते हैं फिर से आया, आपने फिर से इसको फोर्सफुली शट डाउन कर देना है। प्रेस एंड होल्ड करके रखेंगे पावर बटन को, ये शट डाउन हो गया। उसके बाद वापस इसको ऑन करना है, वेट करना है आपने और वापस आपने इसको फोर्सफुली शट डाउन कर देना है। ये मैंने इसको फोर्सफुली शट डाउन कर रहा हूँ मैं इसको, और ये हो गया, ठीक है। आपने इसको वापस ऑन करना है और आप देख सकते हैं प्रिपेयरिंग फॉर ऑटोमेटिक रिपेयर। तो ये मोड हमें ओपन करना था, ठीक है, एडवांस ऑप्शन वाला मोड। तो ये जो प्रोसेस है ये हर लैपटॉप के लिए, हर सिस्टम के लिए सेम तरीके से काम करता है, ठीक है, चाहे वो कोई सी भी कंपनी का लैपटॉप हो। तो ये जो मेथड है ये फोर्सफुल मेथड है। इसके बाद मैं आपको नॉर्मल वाला मेथड है वो भी बताऊंगा अभी। एक बार हम ऑन होने देते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल गया एडवांस ऑप्शन का, ठीक है। आपने सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपके जो सिस्टम के एडवांस ऑप्शन है वो यहाँ से ओपन हो जाएंगे, ठीक है। ये फोर्सफुल मेथड था। अब मैं आपको बताऊंगा कि नॉर्मल मेथड कौन सा है। अब मैं आपको जो दूसरा मेथड है नॉर्मल मोड वाला वो बताता हूँ। आपने सर्च बार पे जाना है यहाँ पे और यहाँ पे आपने लिखना है रीसेट दिस पीसी।
और ये ऑप्शन मिल जाएगा आपको रीसेट दिस पीसी वाला, ठीक है। इस पर आपने क्लिक करना है, क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑप्शन एडवांस स्टार्टअप, ठीक है। आपने सिंपली रीस्टार्ट नाउ पे क्लिक करना है।
तो हम एक एक करके जो जो पॉइंट मैंने बताए थे, चार रीज़न बताए थे, उनको एक एक करके सॉल्व करेंगे। तो जो पहला रीज़न था, अगर आपको किसी हार्डवेयर को ऐड करने की वजह से इशू आ रहा है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, अगर आपने रिसेंटली कोई नया हार्डवेयर अपने सिस्टम में ऐड किया है, फॉर एग्जांपल आपने कोई रैम अपग्रेड करी है या फिर कोई नई हार्ड डिस्क लगाई है या फिर आपने अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप पे कोई ग्राफिक कार्ड लगाया है, तो आपने उसको रिमूव कर देना है या फिर उसको री इंस्टॉल करना है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि इनकम्पेटेबिलिटी की वजह से भी वो Blue screen का एरर आ जाता है। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट सॉल्यूशन की तरफ। अगर आपको ये इशू आपके विंडोज़ फाइल करप्ट होने की वजह से आ रहा है तो हम उसको फिक्स करेंगे। तो उसके लिए आपने एडवांस ऑप्शन मोड ओपन करना है, उसके बाद आपने ट्रबल शूट पे जाना है, उसके बाद आपने एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने कमांड प्रॉम्प्ट के अंदर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक कमांड टाइप करनी है और वो कमांड है S F C space slash scan now. इस कमांड से क्या होगा, अगर आपके विंडोज़ की कोई फाइल करप्ट हुई होगी तो ये कमांड उसको फिक्स कर देगी। तो ये कमांड टाइप करके आपने एंटर प्रेस कर देना है और इस कमांड को कंप्लीट होने में कम से कम पाँच से सात मिनट का टाइम लग जाता है। पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपने एक और कमांड टाइप करनी है और वो कमांड है C H K D S K space slash F space slash R space C colon. ये कमांड टाइप करके आप एंटर प्रेस करेंगे और इस कमांड से क्या होगा, अगर आपके हार्ड डिस्क में कोई बग होगा तो ये कमांड उसको सॉल्व कर देगी। तो एंटर प्रेस करेंगे और ये जो प्रोसेस है इसमें पूरा कंप्लीट होने में आपका 10 से 15 मिनट का टाइम लग सकता है, क्योंकि ये जो प्रोसेस है ये फाइव स्टेजेस में रन करता है और ये आपकी पूरी हार्ड डिस्क को क्लीन कर देता है। पूरा प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपने एग्जिट कर देना है, तो सिंपली आपने यहाँ एग्जिट लिख देना है और एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद उसके बाद आपने कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका सिस्टम जो है एक बार रीस्टार्ट होगा और वो नॉर्मली ऑन हो जाएगा और जो आपका इशू है वो उससे सॉल्व हो जाएगा। अब हम चलते हैं हमारे थर्ड सॉल्यूशन की तरफ। अगर आपने रिसेंटली कोई नया हार्डवेयर या फिर कोई नया गेम अपने सिस्टम में ऐड किया है और उसके बाद से आपको कंटिन्यू इशू आ रहा है तो इसको सॉल्व करेंगे। तो उसके लिए आपको अपने सिस्टम को सेफ मोड में ओपन करना पड़ेगा और सेफ मोड में ओपन करने के बाद हम उस सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल कर देंगे। तो आपने एडवांस ऑप्शन मोड को ओपन करना है, उसके बाद आपने ट्रबल शूट पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा स्टार्टअप सेटिंग्स, इस पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद रीस्टार्ट पे क्लिक करेंगे, इस तरह का विंडो खुल के आएगा। उसके बाद आपने F5 जो फंक्शन की होती है उसको प्रेस करना है, F5 की को प्रेस करेंगे और जो आपका सिस्टम है वो सेफ मोड में बूट करने लग जाएगा।
और एक बार हमारा सिस्टम सेफ़ मोड में ओपन हो जाएगा, उसके बाद हम उस सॉफ्टवेयर या फिर उस गेम को अनइंस्टॉल कर देंगे, जिसकी वजह से आपको Blue screen का एरर आ रहा है। और आप देख सकते हैं जो मेरा सिस्टम है वो सेफ़ मोड पे ओपन हो गया है, चारों कॉर्नर पे सेफ़ मोड लिखा हुआ है। उसके बाद आपने कंट्रोल पैनल को ओपन करना है। तो कंट्रोल पैनल ओपन करने के लिए आपने सिंपली विंडो की और आर को एक साथ प्रेस करना है, जिससे कि रन कमांड ओपन हो जाए। इस तरह रन कमांड ओपन होगा और यहाँ पे आपने लिखना है control space panel, control panel को ओपन करने के लिए, और ओके पे क्लिक कर देंगे। इस तरह का कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा आपका। उसके बाद आपने क्लिक करना है प्रोग्राम एंड फीचर पे और यहाँ पे आपको सारे सॉफ्टवेयर दिख जाएंगे। आप उनको डेट वाइज भी अरेंज कर सकते हो यहाँ से। और अगर आपने रिसेंटली कोई नया गेम या फिर कोई नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किया है जिसके बाद से आपको इशू आ रहा है, तो यहाँ से आप उसको ईजिली अनइंस्टॉल कर सकते हो। आपने सिंपली उसके ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ से आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। या फिर आपने रिसेंटली कोई विंडोज़ का अपडेट है वो आपने मैनुअली इंस्टॉल कर लिया है, उसके बाद से आपको इशू आ रहा है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, आपको लेफ्ट साइड पे ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा व्यू इंस्टॉल अपडेट्स पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको सारे अपडेट्स दिख जाएंगे जो आपने मैनुअली इंस्टॉल किए हैं या फिर ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हुए हैं। उनको भी आप डेट वाइज अरेंज कर सकते हो। और सिंपली अगर आपको लग रहा है कि आपने कोई नया अपडेट इंस्टॉल किया है मैनुअली, उसके बाद से आपको इशू आ रहा है, तो यहाँ से आप सिंपली उसको अनइंस्टॉल कर सकते हो और उसको रेक्टिफाई करने के लिए आप सिंपली इसको डेट वाइज भी अरेंज कर सकते हो। तो ये करने के बाद आपने इस विंडो को कट कर देना है और उसके बाद आपने सिंपली अपने सिस्टम को यहाँ से restart कर देना है। और जैसे आप restart करेंगे तो आपका सिस्टम नॉर्मल मोड में ओपन हो जाएगा और जो आपका इशू है वो सॉल्व हो जाएगा। अब हम चलते हैं हमारे फाइनल सॉल्यूशन की तरफ। अगर आप अपने सीपीयू और रैम को हाई यूटिलाइजेशन पे यूज़ कर रहे हैं तो उसकी वजह से आपको Blue screen का एरर आएगा। तो उसके लिए मैं आपको कुछ ट्रबल शूटिंग स्टेप बताऊंगा। तो पहले हम अपने सिस्टम को नॉर्मली ओपन कर लेते हैं एक बार। सिस्टम को नॉर्मल मोड में ओपन करने के बाद अब आपने टास्क मैनेजर ओपन करना है। अगर आप Windows 10 यूज़ कर रहे हैं तो आपने सिंपली यहाँ पे टास्क बार पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टास्क मैनेजर ओपन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। Windows 11 में अगर आपको टास्क मैनेजर ओपन करना है तो सिंपली आपने सर्च वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप लिख देंगे टास्क मैनेजर। टास्क मैनेजर के ऐप पे क्लिक करेंगे। टास्क मैनेजर ओपन होने के बाद आपने ये देखना है कि अगर आपका सीपीयू या फिर आपका मेमोरी का जो कॉलम है जैसी वो 100% को टच करेगा ना, आपका जो सिस्टम है वो Blue screen एरर मार देगा। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कोई भी हैवी गेम अपने सिस्टम में नहीं खेलनी, अपने सिस्टम की कंपेटेबिलिटी के हिसाब से, अपने सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से उसमें सॉफ्टवेयर या फिर गेम रन करते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, जैसे कि आप नॉर्मल सॉफ्टवेयर है एक्सेल, ठीक है। अगर आप एक्सेल पे हैवी डेटा पे काम करेंगे ना और आपका जो सिस्टम है इतनी हाई कॉन्फ़िगरेशन वाला सिस्टम नहीं होगा और आप एक्सेल के अंदर हैवी डेटा पे काम करेंगे तो वो आपका जो सीपीयू है उसको 100% तक क्रॉस कर देगा और आपका सिस्टम जो है वो restart मार देगा Blue screen देके। तो आपने ये ध्यान रखना है कि अपने सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन के अकॉर्डिंग उसके अंदर गेम प्ले करनी है और सॉफ्टवेयर प्ले करने है।
तो ये कुछ ट्रबल शूटिंग स्टेप्स हैं, इनको आप फॉलो कर सकते हैं और जो आपका इशू है वो सॉल्व हो जाएगा।